आज के समय में भी इमानदार लोग हैं फिर भले ही उनके तादात कम हो लिकिन समाज को बहतर बनाने में उनका योगदान काफी बड़ा है शहर की ऐसे ही एक महीला ने पुलिस को रुपयों से भरा बैग लोटा कर इमानदार होने का परेचोई दिया जानकारी के मुताबिक 27 सितंबर को घटिया में कॉंग्रेस की जन आकरोश यातरा के तगत आयोजित सभा में शामित होकर ग्राम सजजन खेडा निवासी अनील गहलोट लोट रही थी इसी दुरान उनका बैग गिर गया जिसमें 99,500 रुपय सही आधारकाट बैंक पास्पुक आधी दस्तावीज भी थे इसकी सूजना अनील ने पुलिस को दी इसके बाद टियाई आनंद भाबोर ने ततकाल संग्यान लेती हुए अपनी टीम को लगाया 24 घंटे के अंदर ही पुलिस घट्या की रहने वाली धापुबाई प्रजापत तक पहुँच गई जिसे बैग मिला था धापुबाई ने भी अपनी मानदरी का परीचर देते हुए पुलिस को सहर्श रूपियों से भरा बैग लोटा दिया इसके बाद पुलिस ने अनील गहलोद को बुला कर उन्हें बैग लोटा दिया इस काम में टियाई आनंद भाबोर उपनिरिक्षक अकलेश डांगे सैनिक आत्मराम चोहान सईथ पुलिस टीम का सराहनी योगदान रहा यह अनिल गहलोद सज्जन खेडा का है तो मोटर साइकल पर इन्यान वेजार 500 रुपे लेके जा रहा था तो वो बैग गिर गया था जिसका आवेदन थाने पर दिया था उसने तो जिसमें थाने से सबस्पर ट्रडांगे और सेनिक आत्मराम को इनको लगाए कि बैग ढूं आपकिल मृस्फे चाम उन्होंने तो उसको ढूंदा असितिव पेज के माधियम से तो पता चला की कि सी महिला ने उठाया है इस महिला का पता क्याा तो जो घटिया के हानी रेने मली धावुभाई उसके पास मिला उचा व्ले कि है रखा है टो यसक वैसके जैसा मिला था ऊ उसने वापस पूरे पैसे से लोटा दिया गया